आज के इस lecture के अंदर मैं आपको यह जो model है इस तरीके का model complicated shape complicated surface में किस तरीके से इस तरीके का हम इस model का बनाएंगे यह मैं आपको बताने वाला हूँ right तो यह surface में बनाने के बाद बाद में मैं इसको thickness apply की है तो click करते हैं आपे और start करते हैं sketchur से sketchur में सबसे पहले मैं यहां से जाता हूँ xy plane पर और xy plane पर जाने के बाद यहां से शुरू करता हूँ मैं एक circle से तो circle को हमने यहां से लिया और एक circle बना ले दे एक line मैंने यहां से यह ले ली और एक line और यह मैंने ले ली अब इसको मैं symmetric कर देता हूं तो first second और middle वाला symmetric आ जाएगा इसको मैंने trim कर दिया और यह जो डाया है इस डाया को कर देते हैं लबग 60 और angle ले लेते हैं हम angular की मदश से इसके और इसके बीच का 72 का तो 360 से divide करने में हमें असान हो जाएगा इस विर से मैंने 72 इसको ले लिया है आप इसको 60 भी ले सकते हैं तो वो भी एक option हो सकता है तो फिलहाल मैंने से trim कर दिया और यह जो है इसको यह इसको रहने देते हैं ऐसी dark और exit कर देते हैं अब इसमसे जो आगे वाला curve है इसको extrude करते हैं पर यहां से हमने लिया इसको आप ले लिजेगा single यह हमने क्लिक किया और यह मुझे चाहिए सिफ 25 और सिफ एक की साइड में ले ले लिजे उपर या नीचे की तरफ तो चल और offline दोने available हैं अगर आप annex CAD या annex surface या annex cam सीखना चाहते हैं तो contact कर सकते हैं लिंक आप mobile number जो है वह आपको description में मिल जाएगा और इसके अंदर यह surfacing के अंदर यह कुछ option हैं जो की cover होंगे surface plus curve दोनों चीजे cover होती है surface के लिए यह कुछ surfacing example है जो की हम लोग training में cover करते हैं और इसके अलावा भी कुछ और complicated surfaces हैं जो की हम cover करेंगे तो यह सबसकंदर cover हो तो अगर आप करना चाहते हैं तो contact कर सकते हैं आप WhatsApp पे मेरा number description में आपको मिल जाएगा अब इसके बाद करना है मैं इसको फिलाल hide कर दे अब यहां पर जो shape बनानी न वो shape के लिए हमें cover चाहिए तो cover के लिए मैं arc use कर लेता हूं यह एक आर्क ली और arc मैं यहां से pick करता हूं और एक यह हो गई arc इसी को ही mirror कर देते हैं mirror इसके respect में और यह ठीक नहीं लग रहा undo यहां से लिया और यहां से pick करके मैं इस तरीक से इसको लेता हूं इसको लेता है mirror इसको mirror करेंगे और इस curve की respect में और फिर एक और मैंने यहां से बीच में से यह curve ले लिया और यह tangent होना चाहिए और यह tangent कर दिया इसको और यह कुछ रियादा लग रहा है चलिए इसे भी नहीं चरते पहले dimension ले लेता हूं और dimension यह ऊपर से यह जो point है इसके बीच का जो gap है वो आप डाल दीजिए कुछ तो अभी क्या लें इसको 4 ले लेता है right और इसे double click करते हैं यह जो है 80 का radius करते हैं और फिर यह point और यह जो point है इसके बीच का gap यह इसको मैं लगबग 6 कर देता हूं और एक line और ले रहते हैं यहां से यह अब इसको mirror करेंगे तो mirror लिया यह वाला curve mirror about this line और यह जो line है यह reference में convert हो जाएगी बिल्कु ठीक अब यह जो gap दिया वाह है यह वाला यह है हमारे पस 7 तो इसको 7 ले लेते हैं से अठायता हूं इसे मैं नहीं रख रहा हूं सिर्फ 7 वाली को मैंने रख लिया अब 7 के बाद एक काम और करते हैं एक और mirror line चाहिए तो मैंने यहां से पिक किया एक यह click कर दिया और फिर से mirror लेते हैं यह वाला curve इसके about यहां पर आगया अब dimension ले लिजे और dimension मैं ले लेता हूं यह और यह इसके बीच का यह gap 6 कर देते हैं और यह तो ठीक है पर यह वाला जो gap है ना यह मुझे थोड़ा सा यादा लग रहा है तो यह वाला gap इसको भी ले ले लेते हैं कुछ यहां से pick करते हैं इसके पीच मैं काम करने वाला हूं ओपर वाले पे नहीं काम करूंगा इसके और इसके बीच में हम काम करने वाले हैं ठीक है और यह gap कम यहादा करने से ही सारे एफक्ट पड़ेगा तो फिलाल अभी मैं आपको वह दिखाऊंगा भी बात में पहले हम एक लाइन इधर ले इसको लेने का reason मेरा क्या है इसे select किया और इसको select किया equal कर दोते हैं और एक key dimension आप कुछ भी define कर दीजे मुझे इसका ऐसा कुछ काम में सच नहीं है फिर ये line और ये जो आर्क है इन दोनों को tangent कर दीजे राइट ही tangent होना चाहिए है से मिदर से भी ही है और ये गलत है योँ ही है सब प्रक्राइब लोगाई प्रक्राइब आप झैट थो यादा लग रहा है तो इसको मैं 5.5 कि देता हूं ठीक तो पास आजएगा चलिए खेर, ओके चलिए बाद में लगेगा तो चेंज कर लेंगे, भी 60 रख देते हैं इसको और ओके इसको मैं यहां से फिनिश कर देता हूँ और फिनिश करके मैं यहां से यूज करूँगा डिवाइट फेस, और डिवाइट फेस इसका सेंटर है, यह क्या इसके सेंटर पे है, बिल्को एक्सेंटर पे है तो एक डाटम प्लेन लेता है, और डाटम प्लेन मैंने लिया इसके और इस लाइग की मदद से, राइट अपलाई फिर से यह वाला और यह वाला इसकी मदद से एक और हो गया डाटम प्लेइन अब इस पे sketch करना है हमें इसके और इसके बीच में बस तो क्या करना है sketch में जाइए यहां से select किया right और orientation के लिए के लिए आ रहा है चले खार ok कर देते हैं और जैसे भी आ अब यहां से circle ले लेते हैं और circle लेकर मैंने और एक सर्कल कि यह बना दिया अब यह यहां से नाह्त राख आ रहु वह मिझे चाहिए बार्का नहीं चाहिए हुड आएते हैं और इसको रखे रहें देते हैं कोई बात नहीं आगे गहीं काम आएगा जुरत पड़ीगी तो यूस कर लेंगे इसे कर देते हैं फिर इस वाले प्लेन पर आजेए इस पर स्केच करते हैं और इस पर भी हम लेते हैं एक horizontal plane यह हो गया और okay यहां से circle तो जहां पर यह बनाया है यहां से यहां तक और गलत क्लिक हो गया यहां से नीचे सब्सक्राइब कर लेते हैं यह लिजा ठीक है और एक लाइन ट्रिम बार का नहीं चाहिए राइट फिनिश यह आ गया प्लीन को अब हाइट कर देजिए प्लीन की मिज़ेसी रिक्वार्मेंट नहीं है अब क्या करना है अब डीकेस दो तडरीके म siis पहला मैं यूज के एक बीच का भी रही है यहां तो बीच का प्लीन कोजिए एक स्पील के को चाहि現在 प्लीन का करता हुआ यहां पर दो चजग पर लेता हो और यह का जंख कर लेका है आँ इसे और इसे मिज़र किया बीच नियु पिर प्नख्र buff as एक यह सरकल राइट ट्रिम जैसा मैंने बुला था बार का नहीं चाहिए तो अटा दीजिए फिनिश ओके अब क्या करना है आप इसको हम करता है पाटन करदेते हैं ठीक है तो पैटन में यहां से और पैटन हमने लिया रहा है पैटन जो मेंटरी में यह मेरी जो मेंटरी हो गई और circular और यह जो कर्व है यह भी मुझे चाहिए तो यह कर्व यह कर्व और यह कर्व होगे है और वेक्टर के लिए यह पॉइंट हो गया और कितने चाहिए कि यहां से काउंट एंपिच काउंट आइन स्पाइब श्री सिक्स्टी जाएगा और फाइव और ओके अब यह करूना कम लेना था खैर ले लिया तो कोई बात नहीं तो अब क्या करते हैं यह प्रॉपर स्मूथ आ रहे हैं अगर अलग बनाता तो शायद यह ठीक ना आपाता इसलिए मने एक साथ ही ले लिया अब यहां से यूज करते हैं हम स्टूडियो सर्फिस और शुरू करत एड ये इसका सेकंद अब्ध करव कुमालेजए एड तटर्ट कर्व मिद्ल सिंदों अगला फिर मिद्ल क्लिक अगला और विर Oooh अगला मिदल क्लिक एक ये फिर मिदल क्लिक और एक ये मिदल क्लिक और एक ये और मिदल क्लिक और वापिस ये पहले वाला अब देखने में तो बड़ा अजीव से लग रहा है पर कोई बात नहीं आप क्या करें यहां से टेंजेंट कर ले लेजी और ये पिकिया इसका कर्व मैंने प अप्लाई आप देखे ठीका गया सेम यही नीचे भी यूज़ करने वाले हैं तो क्लिक किया फर्स्ट एड फर्स्ट कर्व एड थर्ड कर्व एड फर्थ कर्व एड उपर से क्लिक रिएगा ताकि एरो जो है यह सारे सारे हमारे उपर ही आए और यह फिर से पहला वाला कर्व अब यहां से गाइड में जाते हैं और गाइड में जाके मैंने लिया यह उपर वाला एड और यह नीचे वाला ओके और यह हाइड कर देजी आप राइट इसको भी हाइड कर देते हैं और स्केचिस भी आप हाइड कर देजी हाइड और यह हाइड राइट आ गया यही शेप था अब इनके बीच में लगा देते हैं हम फिलिट तो के लिए मेरे पास है face-to-face blend तो face-to-face blend ले लिजिए और body face के लिए single face लेंगे arrow अंदर second वाले के लिए arrow अंदर भारो का चाहिद यह इसलिए time ले रहा है यादा एक मिटू कुछ आते है इसका भी अंदर कर दोते हैं और यहां से 2 या 1 का ले लिए और preview और okay आगे अब इसके बात क्या करना है इसको कर दोते हैं हम face-to-face तो यहां से जले रही है और ले लिए pattern geometry और pattern में यह पूरी की पूरी geometry है मेरी इस बार है linear और linear के लिए direction vector है मेरे यह वाला अब आप देखे आप उपर जाना चाहते हैं कि नीचे लेकि जाना चाहते हैं तो इसको मैंने कर दिया कुछ 5 और इदर से ले रहते हैं से 12 और okay आगे इन सब के इट में फिलेट लगे तो फिलेट लगे तो फिलेट लगे तो फिलेट में इस वहले preview को आप अब आप अब आदेची एजब्लेंड नहीं लेना सॉरी यह लेना हमें face-to-face face-to-face ले लेजिए और ताकि जल्दी हो जाए इसलिए मैं preview घडायता हूं मैंने क्लिक किया यह arrow अंदर और सेकेंड वाले पर जाते हैं एक लिक एरो इसका भी अंदर होना चाहिए और फिर अप्लाई फिर लेजिए दर प्रिव्यू नहीं करना एरो अंदर फिर इसे क्लिक किया एरो अंदर नहीं नीचे आके क्लिक और एरो इसका भी अंदर के दफ और रोके राइट यह आ गया और कंशल अगर आप कोई भी चेंज गरना चाहते हैं तो चेंज कहां दो होगा यह वाला जो स्केश था तो यह नहीं सेकेंड वाला फ्रस नहीं सैकेंड वाला इसकेश था यह वाला यह हाई डैबी इसलिए शो नहीं उपा रहा तो आप यहां से इसके शो कराएं से शो कहा है यहां से चेंज होगा यहां से अगर आप कोई भी चेंज करेंगे उसका आपको इफेक्ट यहां पर मिल जाएगा है अब आप देख लिए क्या चाहिए आको कम यहां यहादा लग रही है वह चेंज कर सकते हैं जैसे मैं इसको रहा था किए जैब यह चाहिए तो चेंज हो जाएगा पर क्या अब आपको करने दिखाता हूं क्या करें यह बीच का जो है यह 2 था इसको मैंने 1.5 कर दिया राइट तो चेंज हो जाए गए ठीक है बहुत यादा मैनर से नहीं है लेकिन इससे सही है चलिए तो आप ट्राइब करके देख लिए जागा फिलाल मैं नहीं शेड रहा हूं इसको और हाइट कर देते हैं अब क्या करना है सामने वाले प्ले एक लाइन मैं यहाँ से ले लेता हूं यह रैट लाइन काul गासा अब इन दौन लाइन काप क्या करिये 2017 गोगोत दिजिए तो ऐसे नवाटों करने के बाद आप लेकरियों करतेजिए यनरी फेर लेले अशे discuss यह हो दोशटीर करने चाहते हैं इसकी मदद से तो नीचे वाला बचेगा ठीक है बिल्कु सही है फिर इसको स्लिट किया और ट्रिम करना चाहते है इसकी मदद से और कौन सा उपर का बचेगा नीचे का कट जाएगा इसको हाइड कर देजी हाइड हो गया इसकेच को हाइड कर देजी हाइड हो किया including this or okay या नहीं लेना चाहते कोई बात ने हमने face ले था face blond लेव फेस दे लो face लें ले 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 झाल एक पर यह एरो अंदर दूसरा यह वाला arrow अंदर की तरफ और one का है ठीक है कोई बात नहीं आगया जिसके त्टिकनश अप्लाई करना चाहते है तो त्टिकन के लिए इस तो इस पे मैंने वन की त्टिकनश अप्लाई कर दिया है और वन के तिकनशस अधिकनश रही है, और रही यह जागा है तो इसको मैं और कम कर देता हूं 0.5 कर देता है क्योंकि साइज छोटा है इस वज़े से हम इसे कम ही ले लेते हैं और ओके राइट अंदर का फिलेट अब दिखाई देने लग गया पहले फिलेट भी नहीं दिखाई दे पा रहा था था थिक्रस यादा थी बाद में अप्चा अप्लाई कर सकते हैं कौन सा मठीरियल कैसा आप रखना चाहते है राइस राइट तो यह पूरा आपको यहां पर मिल जाएगा तो उम्मीद करते हैं कि आपको यह प्रॉपर समझ में आ गया होगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना न भूलिए थैंक यू फर वाच बंप लाइट थैंक भी वा उपको यह प्रॉचिन